हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करेंगे, तीन चीजें बताऊंगा, कौन से इंजेक्शन आपस में मिलाने चाहिए, कौन से इंजेक्शन गलती से भी मत मिलाना, ऐसे इंजेक्शन भी बताऊंगा कौन से इंजेक्शन नहीं मिलाने चाहिए, और कौन से इंजेक्शन आईवी आईएम नहीं देते हैं, उनको केवल मिला के बोतल में ही चढ़ाए जाते हैं। तीनों चीजें क्लियर कर दूंगा गाइस मैं इस वीडियो में, ठीक है। कौन से नहीं मिलाना है, कौन से मिलाना है और कौन से केवल बोतल में देना है, डायरेक्ट नहीं दे सकते उन इंजेक्शन को। स्टार्ट करता हूं, पहले बेसिक चीजें समझ लो। देखना, वीडियो स्किप मत करना, बहुत अच्छे समझाऊंगा, हिंदी भाषा में बताने वाला हूं। पहली चीज है रिएक्शन। जो इंजेक्शन आपस में नहीं मिलाना चाहिए, यदि वो आपस में आप मिला देते हो गलती से, आपको नहीं पता आपने मिला दिया, तो आप कैसे पता करोगे कि ये पेशेंट को हार्म कर सकते हैं, नुकसान कर सकते हैं। पहली चीज है डीकलराइजेशन, यानी डीकलरेशन मतलब जैसे ही आप मिलाओगे तो एकदम व्हाइट सॉल्यूशन कलरलेस हो जाएगा, बिल्कुल व्हाइट हो जाएगा। या फिर चेंज इन विस्कोसिटी, यानी कि जो उसका गाढ़ापन है या तो वो ज्यादा गाढ़ा हो गया या वो एकदम पतला हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों में से एक चीज आपको, या तो वो बहुत गाढ़ा हो गया या वो पतला हो गया। इसके अलावा प्रिसिपिटेशन, यानी कि दूध जैसा फट जाना, जो दूध है ना वो दूध फटता है कि नहीं फटता है, इस तरह से फट जाएगा जब आप मिलाओगे। मिल्की सॉल्यूशन, यानी कि दूध जैसा हल्का एकदम व्हाइटनेस हो जाएगा वो, या बिकम सॉलिड, जब आप इंजेक्शन मिलाओगे तो वो सॉलिड। यदि इनमें से आपको कोई भी रिएक्शन देखने को मिले तो वो इंजेक्शन मरीज को नहीं लगाया जाता है। इस चीज का आप लोग माइंड में रखना गाइज, मैं बताऊंगा, प्लीज वीडियो स्किप मत करना। मेरी गारंटी गाइज, ये मैं गारंटी देता हूं, इस वीडियो को देखोगे डाउट रहेंगे नहीं, और ये प्रैक्टिकल चीजों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है गाइज, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं, स्क्रीनशॉट लो फटाक से, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे नेक्स्ट जाती है हमारी which can mix. कौन से ऐसे इंजेक्शन है, पहले बात करूंगा जो मिला सकते हैं, है ना, मैं वो बताऊंगा जरूर आपको जो नहीं मिलाना है। पहले ये देख लेते हैं कि कौन से इंजेक्शन आपस में मिलाए जा सकते हैं। पहला आता है आपका रेनेटिडिन प्लस मेटाक्लोप्रामाइड, है ना। जो रेनेटिडिन होता है और मेटा, वैसे तो रेनेटिडिन इंजेक्शन को कोई भी इंजेक्शन के साथ नहीं मिलाते, पर रेनेटिडिन इंजेक्शन को मेटाक्लोप्रामाइड इंजेक्शन के साथ मिलाया जा सकता है, क्योंकि रेनेटिडिन जो इंजेक्शन होता है, रेनेटिडिन इंजेक्शन का हार्ट बर्न वगैरह इसमें यूज करते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे कि इन दोनों को मिला के नोजिया वोमिटिंग वाले पेशेंट को जी मचलाना, उल्टी होना, गैस पेट में बनना और हार्ट बर्न, छाती में एकदम जलन टाइप का लगना, तब इन दोनों इंजेक्शन को मरीज को मिला के दे सकते हो। याद रखना, रेनेटिडिन इंजेक्शन को कभी भी किसी भी इंजेक्शन के साथ नहीं मिलाते, केवल एकमात्र इंजेक्शन है जिसका नाम है मेटाक्लोप्रामाइड। मेटाक्लोप्रामाइड इंजेक्शन के साथ इसको मिलाया जाता है, ये चीज ध्यान रखना, कोई रिएक्शन नहीं होती है। स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूं मैं।
नेक्स्ट हमारा आता है एविल। एविल के साथ में डेक्सोना बहुत कॉमन है, सबको पता है। एविल और डेक्सोना को मिला के दिया जा सकता है। कब देते हैं हम लोग? एलर्जी, यदि कोई व्यक्ति को एलर्जिक कंडीशन हो गई है तब दिया जा सकता है। इमरजेंसी कंडीशन, यदि कोई इमरजेंसी कंडीशन है, सेचुरेशन फॉल वगैरह हो रहा है तब भी डेक्सोना देते हैं, क्योंकि डेक्सोना is a steroid, ये चीज आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। तो एविल और डेक्सोना को भी आपस में which can mix, यानी कि उनको मिलाया जा सकता है। इसका भी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूं मैं। याद रखना गाइस, एविल डेक्सोना दोनों को मिला के दे सकते हैं, इमरजेंसी कंडीशन है वो एलर्जी में यूज करते हैं। नेक्स्ट आता हमारा डेरिफाइलिन और डेक्सोना। अब समझना गाइस, प्लीज वीडियो को स्किप मत करना, मुझे पता है आपको पता है डेरिफाइलिन क्या होता है, बट मेरी बात तो सुनो आप। जो डेरिफाइलिन होता है और डेक्सोना होता है, देखो डेक्सोना स्टेरॉइड है, समझना मेरी बात को, डेक्सोना स्टेरॉइड है और जो डेरिफाइलिन है वो injection breathing problem, asthmatic patient वगैरह जो रहते हैं उसमें हम लोग देते हैं डेरिफाइलिन। सांस लेने में व्यक्ति को समस्या हो रही है तब भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, जो डेरिफाइलिन जो Injection है रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम में इसको दिया जाता है। यदि नॉर्मली डेरिफाइलिन काम नहीं करता है तो फिर उसको उसके रिएक्शन को बढ़ाने के लिए, उसको पावरफुल करने के लिए साथ में स्टेरॉइड देते हैं ताकि उसकी एक्शन बढ़ जाए, ठीक है, तो वो अच्छे से काम करे, ठीक है। तो डेरिफाइलिन के साथ में डेक्सोना दिया जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ये चीज आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है जेंटामाइसिन। जो जेंटामाइसिन होता है उसको डेक्सोना के साथ दिया जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ये भी मिलाया जा सकता है। जब भी कभी बैक्टीरियल सीवियर एक सर्टन बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तब हम लोग स्टेरॉइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जेंटामाइसिन के साथ डेक्सोना Injection को मिक्स करके मरीज को चढ़ाया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, इसको भी देते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। और जो जेंटामाइसिन है एंटीबायोटिक याद रखना, माइसिन जिस शब्द में आता है ना वो एंटीबायोटिक रहती है, जैसे जेंटामाइसिन। और डेक्सोना जिसमें सोन वर्ड आता है लास्ट में सोना, वो स्टेरॉइडल कैटेगरी के होते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, आगे बढ़ता हूँ। अब आते हैं which can not mix. ऐसे अभी तो मैंने बात करी है कि ऐसे Injection जिनको हम आपस में मिला सकते हैं, अब बात करते हैं कौन से Injection हमको नहीं मिलाने चाहिए गाइस। देखो जरा, पहला आता है which can not mix, हम इनको नहीं मिला सकते। कौन कौन से? ओंडेम। याद रखना गाइस, एक पॉइंट हमेशा माइंड में रखना, जो ओंडेम Injection होता है, ओंडेनसेट्रॉन जो Injection होता है ना, ये नोजिया वोमिटिंग के लिए जी मचलाना और उल्टियां होती है तब हम इसको देते। पर इस Injection को हम एक सीरिंज में लिया, समझना बस, बहुत प्रैक्टिकली चीज बात बता रहा हूँ, इसको एक Injection में लिया, उसको मरीज में लगा दिया और उसी Injection से दूसरा मिक्स नहीं करना। बहुत सारे लोग ये गलतियां करते हैं कि ओंडेम जिससे लगाया उसी Injection से दूसरा ले लिया और उस मरीज को लगा रहा। कभी गलती मत करना गाइस, बहुत सीवियर रिएक्शन होती है। आप जब मिला के आप कभी आपको देखना भी हो तो ओंडेम के साथ आप एक काम करना, डेक्सोना या कुछ भी आपके हिसाब से मिला के देखना, जो सॉल्यूशन है ना एकदम व्हाइट हो जाए, मतलब व्हाइट का मतलब एकदम दूध जैसा बन जाएगा, रिएक्शन हो जाएगी, कलर बदल जाएगा, ठीक है। मिल्की अभी रिएक्शन बताई थी। तो गाइज याद रखना, गलती से भी ओंडेस्टेरोन, ओंडेम के नाम से मार्केट में मिलता है, ये ओंडेम बहुत फेमस ब्रांड है, ठीक है। और ओंडेनसेट्रॉन जो होता है, ओंडेनसेट्रॉन जो होता है, इसका कंपोजिशन है, इसको सिरिंज के साथ नहीं मिलाना है किसी के भी साथ, और एक ही सिरिंज से दो इंजेक्शन नहीं लगाना। ले लो स्क्रीनशॉट। दूसरा आता है MVI, multivitamin के साथ कुछ भी कभी भी जिंदगी में कभी भी गलती से मत करना, इसको मत मिलाना। और गाइज मैं एक चीज आपको बताता हूं कि MVI को वैसे तो लोग देते हैं, NS में भी देते हैं, DNS में भी देते हैं, बट इसको देने का ऑफिशियल तरीका होता है कि इसको NS, कितने NS, 500 ml NS में, ठीक है। याद रखना इसको NS normal saline में ही देना चाहिए हमको, और इसमें नहीं देते, ठीक है। वैसे देते सब करते, बट मैं आपको बता रहा हूं कि NS में ये गुड रहता है, बहुत कम कुछ भी प्रॉब्लम कभी भी नहीं देखी गई है NS में, ठीक है। हालांकि अलग बात है कि ब्लड प्रेशर वाला कोई पेशेंट हो उसके अकॉर्डिंग अगर उसको MVI की जरूरत हो फिर उसके अकॉर्डिंग यूज करते हैं, ठीक है। तो इसका जो यूज होता है वीकनेस, फटीगनेस, यदि थकावट, कमजोर। गाइस देखो मैं प्रैक्टिकल बात करता हूँ, आप ऐसा मत बोलना अरे सर ऐसे नहीं ऐसे होता है, भैया आप जो बोल रहे हो वो भी सही है और मैं जो बोल रहा हूँ वो भी सही है, ठीक है ना। आप बोलोगे सर DNS में भी दे सकते हैं, आप कैसे बोल रहे हो नहीं देते, भैया देते हैं, मैं मान रहा हूँ, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बट मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ कि भैया NS में देना चाहिए, गुड रहता है, जिसको बीपी की प्रॉब्लम नहीं रहती उसको दे सकते हैं हम लोग NS में, it is a good method, ठीक है। बाकी दोनों तरह से दिया जाता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो MVI। Next आता है हमारा डायनेपार और टिटनेस। अब समझना मेरी बात को प्लीज, वीडियो स्किप मत करना, इस चीज को समझने की कोशिश करना जो मैं बोल रहा हूँ। डायनेपार और टिटनेस को मिक्स करके नहीं देना चाहिए, क्यों? क्योंकि समझो मेरी बात को, कोई व्यक्ति दौड़ रहा है, साइकिल चला रहा है, साइकिल से गिर गया तो साइकिल का एक जंग लगा हुआ पतरा उसके पैर में घुस गया। अब व्यक्ति को बहुत दर्द हो रहा, बेचारा Hospital में आया, समझना मेरी बात को, Hospital में आया, दर्द हो रहा उसको, कहीं खरोच लग गई, तार घुस गया, कील घुस गई, बहुत सारी चीजों से लग गई। तो क्या है, टिटनेस तो हमको पता है कि भैया टिटनेस तो देते हैं जंग लगी चीजों से, कभी घाव चोट लगती है तो हम लोग टिटनेस जरूर देते हैं मरीज को। तो टिटनेस के साथ में कभी कभी बोलते बहुत दर्द हो रहा है मेरे को, पेशेंट बोलते हैं, तो हम क्या करते हैं फटाफट अपने टिटनेस लगा, डायनेपार लिया, उसी में टिटनेस मिलाया और लगा दिया। ऐसे बहुत सारे मैंने स्टाफ को करते हुए देखा है गाइस, लिटरली मैंने तो देखा है, आपका मुझे पता नहीं, बाकी ऐसे करते, बट रॉन्ग मेथड है, इससे कोई बहुत ज्यादा सीवियर रिएक्शन नहीं होती, बट जो टिटनेस का जो इफेक्ट है वो कम हो जाता है। ये चीज आप ध्यान रखना, कभी भी मत मिलाना, हमको ऑफिशियली रूल फॉलो करना है, जब है ही नहीं मिलाने का तो हमको नहीं मिलाना है। तो डायनेपार डाइक्लोफेनिक कंटेंट होता है और टिटनेस होता है, इन दोनों को मिला के नहीं देना चाहिए। एटलीस्ट ऐसा भी नहीं करना है कि एक सिरिंज ली, टिटनेस लगाया और उसी सिरिंज में हमने डायनेपार लेके लगा दिया, ऐसा भी मत करो, दोनों के लिए अलग अलग सिरिंज यूज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और तुरंत उसको डिस्कार्ड कर दो, ठीक है। डाइक्लोफेनिक कंटेन यानी कि डायनेपार और टिटनेस नहीं मिलाना है। ले वो स्क्रीनशॉट, फिर आगे बढ़ता हूं।
नेक्स्ट आता है डाइनेपार और रेनेटिडिन। पहले ही बता दिया गया है कि भैया रेनेटिडिन को देती नहीं। अब बोलोगे सर आप तो अलग अलग बता रहे हो, बट ऐसा लोग करते हैं क्यों? क्योंकि डाइनेपार और रेनेटिडिन, रेनेटिडिन किस लिए यूज करते हैं ये आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। रेनेटिडिन का इस्तेमाल क्या होता है सबको पता है, रेनेटिडिन का यूज क्यों करता है। यदि पेट, यदि किसी को दर्द वगैरह है, यदि उसको हार्ट बर्न वगैरह का कोई इशू हो रहा है, कोई प्रॉब्लम पेट में, स्टमक में कोई इशू आ रहा है, तो ये दोनों मिला के बहुत सारे लोग देते हैं, पर कभी भी नहीं करना है। एटलीस्ट रेनेटिडिन को तो मिलाना ही नहीं है किसी के भी साथ, ठीक है। केवल एक Injection है जिसको मिलाते हैं रेनेटिडिन के साथ, जो मैंने अभी आपको पहले बता चुका हूं, ठीक है। डाइनेपार रेनेटिडिन को भी नहीं मिलाना है। स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट आता है हमारा डाइनेपार प्लस पेंटाप्रोजोल। पेंटाप्रोजोल को सबको पता है किस लिए देते हैं हम लोग, गैस वगैरह पेट में व्यक्ति को बनती है, गैस वगैरह अगर बनेगी तब हम पेंटाप्रोजोल का इस्तेमाल करते हैं। पेंटॉप सबसे फेमस ब्रांड है, पेंटॉप के नाम से बिकता है। और डाइनेपार और पेंटॉप को मिला के कभी भी नहीं, क्योंकि क्या होता है कभी कभी कोई मरीज आया उसको बहुत ज्यादा पेट में दर्द हो रहा है और आपको पता है गैस की वजह से दर्द हो रहा है, तो आप पेंटाप्रोजोल तो देते हो, साथ में पता लगा डाइनेपार भी आपने दे दिया, नहीं करना है ऐसा, ठीक है। तो डाइनेपार और पेंटाप्रोजोल एक साथ मिक्स करके तो देना ही नहीं है, और एक सिरिंज से भी नहीं लगाना है, अलग अलग सिरिंज यूज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है गाइस। ले लो इसका भी स्क्रीनशॉट, फिर आगे बढ़ता हूँ। अब आता है आपका पेंटाप्रोजोल और रेनेटिडिन, इन दोनों का मिक्सचर भी लोग देते हैं गाइस वो, क्योंकि ये जो है ये गैस वगैरह में काम करता है पेंटाप्रोजोल, और जो रेनेटिडिन है ये हार्ट बर्न हुआ और एसिड वगैरह पेट में बन रहा है तब इसका रेनेटिडिन का इस्तेमाल करते हैं। बट इन दोनों को एक साथ मिक्स करके कभी भी नहीं देना चाहिए, बहुत सीवियर रिएक्शन इससे देखने को मिलती है, याद रखना। इन दोनों को भी कभी भी आपको मिक्स नहीं करना है। ले लो इसका भी स्क्रीनशॉट ताकि आपको याद रहेगा। पेंटाप्रोजोल प्लस रेनेटिडिन का कॉम्बिनेशन कभी नहीं बनाना है, दोनों को अलग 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 सिरिंज से देना है, मैं तो ये बोलता हूँ, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, कुछ और Injection मैंने बताया जैसे कि पेंटाप्रोजोल और अमीकासिन। अमीकासिन क्या है? एंटीबायोटिक है, ठीक है। और कभी कभी क्या, क्योंकि एंटीबायोटिक के साथ में एंटीबायोटिक क्या है, गैस बना देती है कभी कभी, तो एंटीबायोटिक के साथ में हम लोग एंटासिड जो पेंटाप्रोजोल वगैरह जो कि आपके पेट में गैस ना बनाए, ठीक है, तो उसको दिया जाता है। तो इन दोनों को कभी कभी मिक्स करके भी दे देता है, अमीकासिन प्लस पेंटासिड। नहीं करना है गाइस, एक सिरिंज से भी नहीं देना है। लोग क्या करते हैं, एक ही सिरिंज से एमिकासिन दिया, दूसरी उसी सिरिंज में घोल गाल के पेंटाप्रोजोल दे दिया, ये भी नहीं करना है, आपको अलग सिरिंज यूज करना है, अलग यूज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज होती है पेंटाप्रोजोल को ओंडासेट्रॉन। ओंडासेट्रॉन क्या होता है? ओंडासेट्रॉन सबको पता है किस लिए यूज करते हैं, तो ओंडम नोजिया वोमिटिंग वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ओंडेम और पेंटाप्रोजोल इन दोनों को भी मिक्स नहीं करना है गाइस, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, किसी को गैस बन रही, उल्टियां भी हो रही, तो क्या करते हैं, ओंडेम प्लस ओंडासेट्रॉन मिला दिया, साथ में पेंटाप्रोजोल मिला के दे दिया, या फिर पहले ओंडेम दे दिया और उसी सिरिंज में घोल गाल के ये दे दिया। ऐसा भी नहीं करना गाइस, दोनों को अलग अलग सिरिंज के देना है और दोनों को कभी भी गलती से भी मिक्स हमें नहीं करना है।
नेक्स्ट होता है हमारा ओंडेम प्लस रेनेटिडिन। ओंडेम और रेनेटिडिन को भी कभी भी गलती से नहीं मिलाना होता है हमें, ये चीज ध्यान रखना, क्योंकि रेनेटिडिन जो होता है Injection हार्ट बर्न वगैरह एसिड वेसिड पेट में बन रहा है तो दिया जाता है, और ओंडेस्ट्रॉन जो होता है सबको पता है नोजिया वोमिटिंग के लिए हम लोग यूज करते हैं। इन दोनों का साथ में इस्तेमाल नहीं करना है गाइस। मैं तो बोलता हूँ ओंडेम Injection को किसी के भी साथ कॉम्बिनेशन नहीं बिठाना है। देना है आपको ओंडेम दीजिए, ओंडासेट्रॉन डायरेक्ट दीजिए, ठीक है। अलग सिरिंज यूज कीजिए, बाकी के लिए अलग यूज कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बाकी एक साथ में मिला के नहीं देते। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूं मैं। गाइस लिटरली अगर आपको समझ में आ रहा है तो मेरे लिए इस वीडियो को एक लाइक, और आपको यदि समझ में आ रहा है तो लिटरली आपका एक ऑनेस्ट रिव्यू मैं जानना चाहता हूं, कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि बहुत सारी चीजें मिले। आगे बढ़ता हूं मैं यहां से। अब देखो ये Injection कभी भी किसी के साथ नहीं मिलाना चाहिए। कोई Injection और भी ऐसे है जैसे कि बस्कोपान। अब बस्कोपान Injection आपको पता है, समझ लो थोड़ा सा, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दे रहा हूँ इसमें। पेट में दर्द या देखिए स्टमक पेन वगैरह होता है, और मेनली जब डिलीवरी के बाद जो महिलाएं रहती है, डिलीवरी के बाद उनको बहुत ज्यादा सीवियर पेन लगता है, तो उस कंडीशन में भी हम लोग बस्कोपान का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो बस्कोपान का Injection आपको किडनी पेन हुआ या फिर स्टमक पेन हुआ या फिर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल गैस्ट्रो से रिलेटेड कोई भी आपको पेन लगता है तो बस्कोपान का यूज किया जाता है, ठीक है। बट बहुत ज्यादा सीवियर रहता है बस्कोपान, ये जो होता है Doctor प्रिस्क्राइब रहता है, अपनी मर्जी से कभी नहीं लेना। पान जिसमें आता है लाम पाम, ये जो सेडेटिव Medicine थे इसका भी इफेक्ट थोड़ा सेडेटिव रहता है गाइस, ठीक है। उसके अलावा बोट्रोफेज जो Injection है ये ब्लड क्लोटिंग को तेज कर देता है। जो बोट्रोफेज Injection है इसको भी कभी भी किसी भी Injection में, तो किसी भी, ना ओंडेम ना पेंटाप्रोजोल ना डायनेपर, किसी के भी साथ नहीं मिलाना है, इनसे बहुत सीवियर रिएक्शन देखने को मिलती, नहीं मिलाना। यूज क्या होता है, अच्छा यूज भी देख लो। बोट्रोफेज जो Injection है ब्लड क्लोटिंग को बढ़ा देता है, यानी कि किसी ऑपरेशन के पहले या बाद में इसको दिया जाता है ताकि किसी को एक्सेस ब्लीडिंग ना हो, ठीक है। ब्लीडिंग जब होती है बहुत ज्यादा तब इसका इस्तेमाल किया जाता है, ब्लीडिंग को रोकने के लिए, क्लोटिंग को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट जो होता है लैसिक्स Injection, डायूरेटिक Injection होता है गाइज ये, है ना। या यूरिन की मात्रा को यानी कि आपकी बॉडी में कभी कभी क्या हो, फेफड़ों में पानी भर गया या आपकी बॉडी में पानी की अधिकता हो गई, पानी की अधिकता से आपका बीपी बढ़ रहा हो, ब्लड प्रेशर हाई हो रहा हो, तो क्या करना होता है उस कंडीशन में, इस Injection का लेसिक्स का यूज करेंगे तो यूरिन का जो आउटपुट है वो बढ़ जाएगा। यूरिन बढ़ेगी तो आपकी बॉडी में जो आपका वाटर लेवल है वो रिड्यूस होगा, धीरे धीरे रिड्यूस होगा, आपका बीपी मेंटेन हो जाएगा इससे, ठीक है। हालांकि मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ब्लड प्रेशर का Injection है, बाकी इससे क्या होता है जब यूरिन का आउटपुट बढ़ेगा, डायूरेटिक Injection है, इतना ध्यान रखना। इसको भी किसी भी Injection के साथ नहीं मिलाया जाता है, ये चीज आप लोग माइंड में याद रखना। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूं मैं।
नेक्स्ट आता है Injection. ये Injection को कुछ ऐसे Injection है जिनको हमेशा आईवी इन्फ्यूजन मतलब बोतल में डालकर ही देना है, बोतल में डाले बिना नहीं देना। ये Injection हमेशा आईवी इन्फ्यूजन का मतलब होता है बोतल में डाल के देना है, एनएस वगैरह में डिसॉल्व करके देना है। जैसे कि ट्रेनेक्सा Injection, ये Injection ब्लड क्लोटिंग को बढ़ाता है और पीरियड्स में ज्यादा ब्लीडिंग होने पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। जब पीरियड्स वगैरह में फीमेल को ज्यादा ब्लीडिंग होती है तब इस Injection को एकदम स्लोली आईवी में डाल के दिया जाता है, ठीक है। कैल्शियम ग्लूकोनेट जो होता है ये कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है, जो कैल्शियम की मात्रा एबनॉर्मल हो जाती है उसको नियंत्रित करता है। और कार्डियक अरेस्ट में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, याद रखना गाइस, कार्डियक अरेस्ट वगैरह में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसको भी स्लो देते हैं और इन्फ्यूजन में दिया जाता है, डायरेक्टली कभी भी इसको नहीं दिया जाता, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। कुछ और Injection है, ये Injection कभी भी एक साथ, कुछ और Injection ऐसे हैं जिनको हमें एक साथ नहीं मिलाना है, जैसे कि कैल्शियम ग्लूकोनेट, इसको भी हमको आपस में नहीं मिला, जो कैल्शियम ग्लूकोनेट के साथ किसी को भी नहीं मिलाना है, सिंगल ही हमको आईवी इन्फ्यूजन में देना चाहिए इसको। पोटेशियम क्लोराइड को भी आपस में नहीं मिलाना चाहिए। एस्कॉर्बिक एसिड का Injection आता है, उसको भी किसी Injection के साथ नहीं मिलाना चाहिए। एमवीआई मल्टीविटामिन Injection को भी कभी भी किसी भी Injection के साथ नहीं मिलाना चाहिए। और ट्रामाडोल जो Injection है गाइस, गलती से भी डायरेक्ट मत दे देना, पेशेंट की बहुत हालत खराब हो जाती है। इन Injection को भी हमेशा एक आईवी बोतल में ही दिया जाता है। ट्रामाडोल को भी डायरेक्ट नहीं देते हैं, याद रखना गाइस। देने वाले का मुझे नहीं पता, बट नहीं देना चाहिए इसको, आईवी इन्फ्यूजन में 100 ml NS में देना चाहिए स्लोली, अच्छा इफेक्ट होता है, बहुत ही इफेक्टिव पेन के लिए ट्रामाडोल का इस्तेमाल किया जाता है। Thank you for watching guys. अगर आपको लिटरली समझ में आया तो जाओ देखो और सुनो, ये जो वीडियो बगल में आ रही है, जाओ इस वीडियो को जाके देखो, बहुत अच्छी चीज मैंने आपको बताई है। Thank you for watching आपका अपना Indian Medical Lecture.